मध्य प्रदेश के कई क्षेत्रों में धीमी गति से वर्षा के लगातार जारी रहने के बाद इंदौर की छावनी अनाज मंडी में दलहन की आवक बेहद कमजोर देखने को मिल रही है। दरअसल मिलों की छुटपुट खरीदारी रहने से कुछ दलहन की कीमतों में तेजी का माहौल बनता दिखाई दिया है। वहीं मसूर में नीचे दामों पर खरीदारी निकलने के साथ आवक कम होने से भाव में एक बार फिर से सपोर्ट मिलता दिखाई दिया है। मसूर नीचे में छः हजार रुपये तो ऊपर में छः हजार पचास रुपये प्रति क्विंटल पर पहुँच गई है। इसके समर्थन में मसूर दाल भी सौ रुपये बढ़कर बोली जा रही है। आपको बता दें कि दूसरी ओर घटे दामों पर तुअर में खरीदारी पीछे हटने के कारण आवक कम हो रही है, जबकि मिलों की छुटपुट मांग बराबर बनी हुई है और इससे भावों को सपोर्ट मिल रहा है। हालाँकि तुअर दाल की उपभोक्ता मांग फिलहाल नहीं दिख रही, लेकिन कारोबारियों का कहना है कि ऐसा हो सकता है कि आगे चलकर मांग बढ़ती हुई दिखाई दे। तुअर सौ रुपये बढ़कर महाराष्ट्र सफेद पिचहत्तर सौ से सतहत्तर सौ, जबकि कर्नाटक सतहत्तर सौ से सात हजार नौ सौ, निमाड़ी तुअर छियासठ सौ से इकहत्तर सौ रुपये प्रति क्विंटल तक पहुँच चुकी है। तुअर दाल में भी अच्छी मांग होने से दो सौ रुपये की तेजी फिलहाल देखने को मिल रही है और लगातार बारिश की वजह से मूंग फसल को नुकसान होने की आशंका के चलते खरीदारी बढ़ गई है, जिससे मूंग के घटते दामों में रुकावट के साथ ही तेजी देखने को मिल रही है। मूंग भी सौ रुपये बढ़कर चौंसठ से सतासठ सौ और एवरेज पचपन सौ से इकसठ सौ और नया मूंग पान वर्षा का सतासठ सौ से सात हजार रुपये प्रति क्विंटल पर पहुँच गया है। इसके चलते मूंग दाल में डेढ़ सौ रुपये की तेजी देखने को मिली है, जबकि उड़द और चने में कोई बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आया है। वहीं भाव में कोई बहुत ज़्यादा परिवर्तन न होने के चलते उम्मीद की जा रही है कि उड़द और चने की कीमतों में फिलहाल बाजार सामान्य रह सकता है। Bureau report, market times TV.